जनता कर्फियों और टोटल लॉक्डाउन को इस मैने दो साल कम्प्रीट हो गए अपने मोदी जी ने ये एतिहासिक लड़ाई लड़ी जब भी महामारी के खिलाप लड़ने के तरीकों का इतियास लिखा जाएगा जनता कर्फि को सुवर्णी मक्सर से लिखना पड़ेगा चाहे लिखने कोई भी बैठे इसके बाद दिया जलाना इसके बाद घंटी बजाना थाली बजाना अबे मजाक नहीं कर रहा है लोगों को बुला बुला के पैसे बाटे है पैसे ये ऐसे ऐसे ना मैंने कह रहा अपने होम मिनिस्टर साब वो खुद कह रहे है कुछ भी पता नहीं ये नेता लोग कैसे कर लेते काम किये बीना एकदम 56 इंच वाला सीना ठोक के बोलना की काम हुआ है जो भी विकास हो रहा है दारू में ही हो रहा है जोक सबाट लेकिन मुद्दे की बात करते हैं होम मिनिस्टर साब का ये जो भाशन है ये 2020 का है और इसके टिक 6-8 महिने बाद जब सेकंड वेव वाई थी 2021 में तब क्या हुआ था वो सारी दुनिया ने देख लिया है ना गलतियों का सारा बोज हम कॉमन मैन के मत्थे नहीं मार सकते सरकारी केरलेसनेस ये भी बहुत बड़ा फैक्टर है ये सेकंड वेव में होने वाले हाहा करका और एग्जैक्ली आईसा ही हो रहा है इन दिनों चाइना में खास करके चाइना के शंगाई शहर में अधिक जानकरी के लिख वीडियो को एंटर जरू देखना कोरोणा अभी दख खतम नी हुआ है चैनल को सब्सक्राइब नहीं कहा तो अभी अभी सब्सक्राइब कर दीजिये और घंटी बजाने के बाद all notifications को भी on कर दीजिये चाइना का exactly क्या सीने किसी को कुछ समझ मिन याँ पहले तो यार गाली दे देख चाइना को जब तक चाइना को गाली ना दू में दिन पुरानी होता पैदर वे आपको पता है चाइना को गाली क्यों देता हूं मैं भैसाब जिस country में COVID पैदा हुआ उस country के पिछले 2 साल के हालत क्या थे किसी को कुछ पता नहीं था कितने cases निकले कितने मर गए कितने लोग को अच्छी quality की vaccines दी गई कुछ पता नहीं लेकिन अच्छानक से पिछले 2 महिनों से चाइना से record break lockdowns की खबरे आने लगी सिर्फ चाइ और दूसरी तरफ यूरोप की तरफ देखे तो यह बड़े बड़े धब्बे दिखाई दे रहे ना European nations में यह high density infection है यह देखो complete यूरोप इस वक्त ओमिक्रोन और उसके sub variant से effect हो चुका है UK में भी हालात बहुत कराब होते हुई दिखाई दे रहे अभी फिलहाल तो control में है लेकिन infection का rate आज तक के सारी records ब्रेक कर रहा है फुल vaccination होने के बावजूद, boosters देने के बावजूद, एक हफते में भाई साब 10 लाग cases positive निकल के आये है, hospitalization का rate अला की कम है लेकिन बताया जा रहा है कि यह ऐसा ही चलता रहा, तो आने वाले टाइम में भोती जल hospitals full हो सकते है फिर से एक बार चाइना की तरफ आते हैं, चाइना का जो शांगाई city है, यह financial hub चाइना का और इसकी financial condition पूरी दुनिया को affect करती है, याने कि शांगाई की economy में अगर कुछ हलचल हो जाती है, तो उसका आसर global economy पे पढ़ता है, और इसी शांगाई city में आज तकरीबां धाई करोड लोगों को जबर्दस्ती lockdown कर रखाए, अब उन सब का टेस्ट हो जाएगा, शांगाई city हला की पूरा lockdown नहीं किया हुआ है, लेकिन शांगाई से बाहर जाने वाले सारे रस्ते, सारे railway, सारे river crossing, सारे bridge बंद कर दिये है, शांगाई से बाहर अगर आपको जाना है, तो 48 सब्सक्राइटिक material उसके body में है या नहीं, यह presence चेक करने के लिए, यह nuclear acid test होता है, वो वहाँ पे इन दिनों किया जा रहा है, जब पूरी दुनिया में ऐसी condition आई थी ना, कि भर भर के लाको करोडों की testing करनी पड़ रही है, तब पूरी दुनिया में एक तरीका अपना है जिसे बोला जाता है, live with the COVID, COVID के साथ जिना, लेकिन चाइना की मस्ती यहाँ पे उतर नहीं रही है, चाइना आज भी अपनी zero COVID policy पे अटल अड़ा हुआ है, वाइरस के आखरी particle को भी ढून ढून के मारेंगे, ऐसा डिसाइड कर लिया है चाइना ने, आज की तारिक में अग जहां के धंदे अफेक्ट हो रहे, global business अफेक्ट हो रहा है, टेसला, car manufacturing company जिसका ओनर Elon Musk के, उनका production वहाँ पे temporary basis पे रुकाना पड़ा है, Elon Musk को खुद को कोरोना हुआ है, शांगाय सेटी के बाहर Silicon Valley में कुछ हद तक lockdown लग चुका है, जिसके वजह से semiconductor का business और खास करके, supply chain management थोड़ा बुरा असर दिखाए दे रहा है, तो मुझे लगता है आने वाले कुछ दिरों में computer के parts के price बढ़ जाएंगे petrol की तरह, हलाकि Chinese authority ने guarantee दी है कि चाहे कुछ भी हो जाए, हम Chinese economy को किसी भी हालत में सफर नहीं करने देंगे, लेकिन lockdown भी लगेगा, zero COVID policy के साथ, मस्ती क हमनी होगी हमारी, होंग कॉंग ने भी पिछले दो महिनों में बहुत कुछ जला है, जिसके वज़े से वहाँ पे भी authorities ने vaccination का speed बढ़ा दिया है, बुज़ूर्ग, दिव्यांग, ऐसे लोगों को घर जा जाके vaccine दी जा रही है, हलाकि यह बहुत देर हो चुकिए, यह बिलक स्ट्रोक है, यह पुरे कोरोना काल में जो free की कॉलर ट्यून दी गई थी ना हर एक को, वो अब बंद कर दी गई है, वाकई में बहुत irritate कर रखा था इस कॉलर ट्यून ने, खास करके जब कोई emergency कॉल करनी हो तो, सच में यह वाहियात कॉलर ट्यून बिलकुल useless tools आभीत हो रहा था, आरुगे से तू आप की तरह, इस कॉलर ट्यून की या इस official Twitter handle की कोई सुन नहीं रहा था, इनके instructions को 90% लोग ignore कर रहे थे, यह सच्चा ही है, इस official Twitter account पे जो की खास educational purpose के लिए बनाया गया था, इस पे आज अज भी दिन में 25-30 messages आते हैं, और दूसरी तरफ सरकारी क्या कर रही है, election और सव मना रही है, मास्क अब सब पे समाज का प्रतिक बन जाएगा, खेर दुनिया की बात एक तरफ हिंदूस्तान की एक तरफ, लेकिन अगर UK में इतने aggressive vaccination drive के बाउजूद, आज यह हालत हो सकती तो हिंदूस्तान में भी हो सकती, 5-6 महिने से थोड़े और precautions ले लो, सबको सब कुछ पता, इसलिए repeat नहीं करूँगा, vaccine नहीं लिए, तो वो definitely ले लेना, वीडियो अच्छा लगाओ तो like, share, subscribe, बैबै, आपके दवा-दारू का इंतजाम कर दिया, आपके दारू का नहीं वो एक आद में कुछ हो गया बड़ा,